हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करेंगे <clears throat> irreversibility टेस्ट या इसे कहते हैं रिवर्शन टू toxicity टेस्ट, जो कि हम डिस्कस कर रहे हैं diphtheria बल्क प्योरीफाइड के लिए, जो एक diphtheria जो वैक्सीन बनती है उस केस में। तो एक्चुअली रिवर्सेबिलिटी या irreversibility टेस्ट का कॉन्सेप्ट क्या है कि जो diphtheria बल्क प्योरीफाइड बनता है वो बनता है जो diphtheria toxin है, diphtheria bulk purified diphtheria toxoid bulk purified, ठीक है। जनरली क्या है, जब भी diphtheria का जो वैक्सीन बनता है वो बनता है जो टॉक्सिन होता है उसको कन्वर्ट करते हैं फॉर्मालिन से, ठीक है, diphtheria toxoid में, टॉक्सिन को, ठीक है। तो अब जनरली इसमें ये इंश्योर करते हैं कि जो फाइनली जो toxoid बना है उसका फाइनली प्रोसेसिंग करके फिल्ट्रेशन करके जो फाइनली जो हमारे पास बल्क प्योरीफाइड बना है, तो इसमें ये चेक करते हैं कि विद जो टाइम के साथ या समय के साथ कि अगर इसे जो है थोड़ा हाई टेम्परेचर पे अगर इसको थोड़ा एक्सपोज किया जाए तो कहीं ये चीज़, ये toxoid कहीं वापस टॉक्सिन में कन्वर्ट तो नहीं हो रहा है, ठीक है। विद टाइम के साथ थोड़ा इसको अगर हाई टेम्परेचर पर अगर इसको एक्सपोज करेगी कहीं ये चीज़ जो है जो toxoid बना है क्या ये स्टेबल है, कहीं ऐसा तो नहीं है ये toxoid जो है थोड़ा अगर थोड़ा टेम्परेचर टेम्परेचर थोड़ा हाई टेम्परेचर पे एक्सपोज होने के बाद कहीं ये toxoid वापस कहीं टॉक्सिन में कन्वर्ट तो नहीं हो रहा है, तो वो चीज़ उसे कहते हैं रिवर्शन टू toxicity. तो ये चीज़ हम चेक करते हैं irreversibility टेस्ट में। ये टेस्ट होता है guinea pig पे। तो ये कैसे करते हैं, तो इसके लिए हमें रिक्वायरमेंट है सैंपल की जो हमें टेस्ट करना है, बल्क प्यूरिफाइड diphtheria toxoid और guinea pig 250 से 350 ग्राम्स का, one guinea pig per sample, disposable syringes 22 से 24 गॉज का, biosafety cabinet, incubator 37 plus minus two degree Celsius का, कोल्ड रूम या रेफ्रिजरेटर जिसका टेम्परेचर है टू टू एट होना चाहिए, I P A seventy percent, hundred M L glass vials, micropipettes, gloves, mask, weighing balance और इसमें डाइलुएंट। डाइलुएंट इसमें तीन तरह के डाइलुएंट है। अगर हम वैक्सीन में किसी भी तरह का प्रिजर्वेटिव यूज़ नहीं कर रहे हैं तो हम सिंपली इसमें डाइलुएंट यूज़ करेंगे नॉर्मल सलाइन, ठीक है। अगर हम वैक्सीन में प्रिजर्वेटिव यूज़ कर रहे हैं टू फिनॉक्सी इथेनॉल, तो हम यूज़ करेंगे diluent normal saline with 0.5% weight by volume of two phenoxy इथेनॉल, जिन वैक्सीन में two phenoxy as a preservative use होता है। अब जिस वैक्सीन में thiomersal as a preservative use होता है उसमें हम यूज करेंगे normal saline diluent, normal saline with 0.01% of weight by volume of thiomersal. ठीक है, तो ये ध्यान देने वाली बात है, जो डाइलुएंट है तो प्रिजर्वेटिव के अकॉर्डिंग हम उसे यूज़ करेंगे। जिसमें फिनॉक्सी है तो उसमें 0.5% फिनॉक्सीथेनॉल हम नॉर्मल सलाइन में ऐड करेंगे, और जिसमें थायोमर्सल है उसमें हम 0.01% थायोमर्सल ऐड करेंगे नॉर्मल सलाइन में एज ए डाइलुएंट। ठीक है, और शेविंग किट का इसमें रिक्वायरमेंट है। तो अब जनरली क्या होता है इस टेस्ट में, जो टेस्ट जो हमारा सैंपल है बल्क प्यूरिफाइड, ये हम सैंपल हम लेंगे। ठीक है, ये सैंपल है हमारा। तो हमने इस सैंपल को क्या करना है, जो भी इसका एलएफ है, जो भी इसका एलएफ है, ठीक है, इसका कुछ एलएफ रहेगा, तो उससे हमने इसको डाइल्यूट करना है, डाइल्यूट करना है जो भी डाइल्यूएंट है इन तीनों में से अकॉर्डिंगली। ठीक है, डाइल्यूट करना है कितना, 50 LF पर एमएल, 50 LF पर एमएल। हो सकता है यहाँ पे इनिशियली कोई भी एलएफ हो सकता है फिफ्टीन हंड्रेड हो, टू थाउजेंड एल एफ हो, थ्री थाउजेंड एल एफ हो, तो जो भी इनिशियल एल एफ है उससे हमें इसको डाइल्यूएंट, डाइल्यूएंट लेके, जो डाइल्यूएंट मैंने कहा है इनमें से एक कोई एक डाइल्यूएंट जो अप्रोप्रिएट है वो लेके हमें इसको डाइल्यूट करना है फिफ्टी एल एफ पर एम एल। ठीक है, और ये वॉल्यूम रहेगा कितना, हंड्रेड एम एल। ठीक है, अब हमने क्या करना है, जो ये हंड्रेड एम एल है इससे हमने टू ग्लास बॉटल्स में ले लेना है। ठीक है, इसमें भी फिफ्टी एम एल और इसमें भी फिफ्टी एम एल, तो ये हंड्रेड हंड्रेड एम एल की वायल रहेंगी ये। तो इसमें फिफ्टी एम एल आपको फिफ्टी फिफ्टी एम एल जो है ये डिवाइड करना है। ये हंड्रेड एम एल था, इसको हमने दो बॉटल में डिवाइड कर दिया फिफ्टी फिफ्टी एम एल। ठीक है, एक पे हम लिखेंगे, मार्क करेंगे ए, इस पे मार्क कर देंगे बी। ठीक है, वायल्स पे। अब हमने क्या करना है, इनमें से कोई एक वायल, सपोज ये ए वाला वायल है, इसको हम डाल देंगे कोल्ड रूम में, कोल्ड रूम में या फिर रेफ्रिजरेटर में, जहाँ टेम्परेचर होगा two to eight degree Celsius. मतलब इनक्यूबेट करना है। क्या करना है? इनक्यूबेट कितने दिनों के लिए? 42 डेज के लिए या फिर सिक्स वीक्स। ओके, उसी तरह से जो सेकंड बॉटल है, बी वाला बॉटल है, इसको इनक्यूबेट करना है इनक्यूबेटर में, जिसका टेम्परेचर रहेगा 37 प्लस माइनस टू डिग्री सेल्सियस। इसको भी कितना? 42 डेज के लिए इनक्यूबेट करना है या फिर कह सकते हैं सिक्स वीक्स। ठीक है, हमने सैंपल लिया, उसको डाइल्यूट किया 50 एल एफ पर एम एल में, उसका 100 एम एल क्वांटिटी था। हमने इसको टू पोर्शन में डिवाइड किया। एक बॉटल हमने रखा कोल्ड रूम में या फिर रेफ्रिजरेटर में, जिसका टेम्परेचर टू टू एट था। दूसरा बॉटल रखा हमने किसमें? इनक्यूबेटर में, जिसका टेम्परेचर था टेम्परेचर था thirty seven plus minus two degree Celsius. ठीक है, इनको रखना है कितना? सिक्स वीक के लिए या फिर फोर्टी टू डेज के लिए। अब फर्दर हम क्या करेंगे, after forty two days after forty two days इस इनको जो है हमने कोल्ड रूम से निकाल दिया, जो कि बॉटल ए थी, एक बॉटल बी थी। ठीक है, ए हमने रखी थी कोल्ड रूम में और ये रखी थी हमने इनक्यूबेटर में। ठीक है, तो जो ए वाला सैंपल है ये एक्ट करेगा कंट्रोल सैंपल, और जो बी वाला है ये एक्ट करेगा टेस्ट सैंपल, जो हमने इनक्यूबेटर में रखा था। ठीक है, तो अब हमने क्या करना है, इसका टेस्ट करना है। अब हमने guinea pig पे, तो हम guinea pig रेडी करना पड़ेगा। पर सैंपल हमें एक बैच के लिए, हमें एक सैंपल के लिए हमें एक guinea pig का रिक्वायरमेंट है। तो guinea pig का हमें क्या करना है, शेविंग किट लेके प्रॉपरली बोथ साइड पे एब्डोमेन रीजन में उसको शेव करना है। ठीक है, तो उसका जो है डीपाइलेटेड स्किन होना चाहिए, प्रॉपर साफ करना है स्किन को, उसका शेविंग करके। तो अब हम क्या करेंगे, guinea pig को लेके, हेल्दी guinea pig चाहिए हमें 250 से 350 ग्राम। ठीक है, अब हमने जो है सपोज ये guinea pig है, ये guinea pig है, तो हमने क्या है एब्डोमेन रीजन में इसके दोनों ही ये शेव कर दिया इतना पोर्शन, और यहाँ पे भी ये शेव कर दिया, ठीक है। अब हमने क्या किया, जो कोल्ड रूम वाला सैंपल था उसका हमने सैंपल को लिया और 0.2 एम एल इंट्राडर्मली, तो हमने सिरिंज लेके 0.2 एम एल इंट्राडर्मली हमने यहाँ पे इनोकुलेट कर दिया, ठीक है। इसको हमने मार्क कर दिया मार्कर से, ठीक है, और यहाँ पे लिख दिया ए, ये हमारा कंट्रोल सैंपल है, ठीक है, कंट्रोल सैंपल। और उसी तरह से दूसरी तरफ ये जो बी सैंपल है ये हमने लिया 0.2 एम एल इंट्राडर्मली, ये यहाँ पे हमने जो स्किन में शेव किया था यहाँ पे हमने इनोकुलेट कर दिया और इसको भी मार्कर से सर्कल कर दिया और यहाँ पे लिख दिया बी, जो कि हमारा टेस्ट सैंपल है। अब हमने क्या करना है, इसको 48 आवर्स के लिए guinea pig को ऑब्जर्व करना है। तो जब 24 आवर हो जाएंगे तब हम ऑब्जर्व करेंगे कि जो भी ये साइट ऑफ इंजेक्शन है यहाँ पे किसी भी तरह का कोई रेडनेस है, कोई रिएक्शन है, कोई पस फॉर्मेशन है, या कोई necrosis है, या कोई स्वेलिंग है, ठीक है, या erythema है, या induration है किसी तरह की, तो ये हमें जो है फोर ट्वेंटी फोर आवर में चेक करना है। उसी तरह से जब 48 आवर्स हो जाएंगे तब भी हमें ये सारी चीज़ें चेक करनी है, कोई रेडनेस है, कोई इंक्रीज डिक्रीज हुआ है किसी भी चीज़ में, किसी भी तरह का रिएक्शन है। तो जनरली जो सैंपल है तो टेस्ट हमारा वैलिड होता है अगर हमारा जो ये कंट्रोल, जो ये कंट्रोल हमारा ए वाला सैंपल है, अगर इसमें किसी भी तरह का रिएक्शन नहीं है तो टेस्ट हमारा वैलिड है, टेस्ट वैलिड, नो रिएक्शन। अगर ए वाले साइड पे कोई भी रिएक्शन है तो टेस्ट हमारा वैलिड है, ठीक है। और दूसरा है कि टेस्ट हमारा पास कब होगा, अगर हमारे दोनों साइड पे किसी भी साइड पे किसी भी तरह का कोई रिएक्शन नहीं है, that means हमारा टेस्ट जो है पास होता है, ठीक है। That means ये जो टॉक्सिन्स जो toxoid में कन्वर्ट हुआ था तो इसमें किसी भी तरह का रिवर्शन नहीं हुआ है सैंपल में, ठीक है। जब भी हमने इसको 37 डिग्री पे रखा था इनक्यूबेटर में तो इसमें किसी भी तरह का रिवर्शन नहीं हुआ है, ठीक है। तो ये टेस्ट हमारा पास होता है। हाँ, अगर टेस्ट फेल कब होता है? अगर हमारा जो ये टेस्ट सैंपल है यहाँ पे, अगर इसमें किसी भी तरह का जो रिएक्शन आता है, जो भी हमने इंक्यूबेटर में रखा था सैंपल, तो अगर यहाँ इस बी वाले सैंपल में किसी भी तरह का रिएक्शन, कोई रेडनेस, erythema, induration, necrosis या कोई पस फॉर्मेशन, ठीक है, या कोई स्वेलिंग ऑफ द स्किन या किसी भी तरह का ये इनमें से कुछ भी सिम्टम या रिएक्शन आता है तो तो सैंपल हमारा एक तरह से सैंपल हमारा फेल हो जाता है। तो फिर सैंपल को रिपीट करना पड़ेगा, जो भी रिपीट टेस्ट की पॉलिसी होगी उसके बेस पे, तो जनरली उस केस में हमारा जो है सैंपल फेल हो जाता है। और अगर आ, किसी भी एनिमल, अगर guinea pig की यहाँ पे सपोज किसी भी रीज़न से अगर डेथ हो जाती है, ठीक है, इस टेस्ट के दौरान, ऑब्जर्वेशन के दौरान, तो हम क्या करेंगे, guinea pig को लेके इसका ऑटोप्सी करेंगे, ठीक है। ऑटोप्सी में देखेंगे अगर ड्यू टू diphtheria के कारण या टॉक्सिन के कारण किसी भी तरह का कोई रिएक्शन तो नहीं है। जनरली इसका जो सिम्टम आता है वो red adrenals आता है, ठीक है। अगर red adrenals हैं तो दैट मीन्स ये साफ साफ ये है कि ये diphtheria की diphtheria की intoxication की वजह से, तो सैंपल सीधे सीधे ही फेल हो जाता है, ठीक है। तो रिवर्शन टॉक्सिसिटी में इतना ही। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो आप मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर सकते हैं। Thanks for watching. जल्द ही मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ।